तो ये है tata nexon का XM वेरिएंट। तो चलिए फिर इस वीडियो में आज हम इसी कार के बारे में बात करने वाले हैं, क्या क्या फीचर्स आपको इस कार के इंटीरियर में ऑफर करे जाते हैं और कैसा है इस कार का एक्सटीरियर लुक। तो स्टार्ट करता हूं मैं इस कार की की से। कुछ इस तरह की की मिल जाएगी आपको, लॉक अनलॉक का मिल जाएगा, फॉलो मी होम हेडलैम्प मिलने वाला है, जैसे आप देख सकते हैं डीआरएल जल जाएगी। और जो दूसरी वाली की मिलेगी वो आपको बेसिक सी की मिलेगी कुछ इस तरह की। तो चलिए फिर स्टार्ट करता हूं मैं इस कार की फ्रंट प्रोफाइल से। कुछ इस तरह के हेडलैम्प्स मिल जाएंगे, प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाएंगे आपको और डीआरएस भी मिल जाएंगी, नीचे साइड इंडिकेटर्स मिल जाएंगे और फॉग लैम्प की हाउसिंग मिलने वाली है आपको और पियानो ब्लैक फिनिश की आपको ग्रिल मिल जाएगी और बीच में टाटा को लोगो मिलने वाला है आपको और नीचे की साइड आपको ब्लैक स्किड प्लेट मिलने वाली है और नीचे की साइड आपको ब्लैक रेडिएटर ग्रिल मिल जाएगी। तो ये चलिए फिर बात कर लेता हूँ इस कार की साइड प्रोफाइल के बारे में। तो ये कुछ इस तरह की लगती है साइड से देखने में कार। स्टील बीस मिल जाएंगे आपको इस कार में 16 इंच के, 195 बाई 60 आर 16 इनकी प्रोफाइल है। और इनसे ऊपर की साइड आपको क्लैडिंग भी दिखने वाली है इसमें, जो कि कुछ इस तरह की लगती है देखने में। और व्हील कवर्स भी ठीक ठाक लगते हैं। ब्लैक कलर का ORVM मिल जाएगा, पर लेकिन इंडिकेटर आपको इस कार के ORVM पर ही मिल जाएगा। A pillar black colour, B pillar भी ब्लैक कलर और सी पिलर भी ब्लैक कलर का है। और डोर हैंडल्स भी ब्लैक कलर के मिल जाएंगे आपको इस कार में। ब्लैक क्लैडिंग भी दिखने वाली है। ऊपर की साइड रूफ रेस मिल जाएंगी। तो ये कुछ इस तरह की लगती है साइड से देखने में। तो ये रही इस कार की बैक प्रोफाइल। ऊपर की साइड आपको एंटीना मिल जाएगा, स्पॉइलर मिल जाएगा, high mount stop lamp, vocal for local का sticker, LED tail light, indicator में बल्ब, टाटा का लोगो और नीचे साइड स्पेस देकर nexon लिखा गया है। रिफ्लेक्टर्स मिल जाएंगे आपको और पार्किंग सेंसर्स मिलने वाले हैं। तो इस कार में आपको 209 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है और क्या क्या डायमेंशन है इस कार की वो आपकी स्क्रीन पर शो रही होंगी। इस कार में आपको 1500 सीसी का इंजन मिल जाता है जो कि 108 bhp की पावर जनरेट करता है, 206 nm का टॉर्क और जो कंपनी क्लेम करती है इस कार का माइलेज 18 किलोमीटर का है। तो ये चलिए फिर कुछ इस तरह का था इस कार का एक्सटीरियर लुक। मैं आपको इस कार का इंटीरियर दिखाता हूँ, फिर किस तरह का आपको इस कार में इंटीरियर मिल जाएगा। और ये इस कार का driver side door, door opener black colour का मिल जाएगा, चारों पावर विंडो कंट्रोल्स मिल जाएंगे, लॉक अनलॉक का मिल जाएगा, सिल्वर फिनिश मिल जाएगी आपको इसके डोर पर, वाटर बॉटल स्पेस मिल जाएगा, डॉक्यूमेंट रखने के लिए स्पेस मिल जाएगा और स्पीकर मिलने वाले हैं आपको चारों डोर में। और ड्राइवर सीट हाइट एडजस्टमेंट आपको इस वाले वेरिएंट में देखने के लिए नहीं मिलेगी। रिक्लाइन करने का मिल जाएगा और आपको आगे पीछे करने का मिल जाएगा इसकी ड्राइवर सीट को। तो ऐसे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का है इस कार का इंटीरियर और ये रहा इस कार का स्टीयरिंग व्हील।
टाटा का लोगो मिल जाएगा आपको यहाँ पर और पियानो ब्लैक फिनिश मिल जाएगी, जो कि इसके स्टीयरिंग व्हील को प्रीमियम बना रही है। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स मिल जाएंगे, सिर्फ आपको इसमें एक साइड ही मिलने वाले हैं स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स, यहाँ पर आपको नहीं मिलेगा। और टिल्ट एडजस्ट आपको स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है, जिसे आप देख सकते हैं। आप इसको यहाँ से टिल्ट एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये कुछ इस तरह का है इस कार का instrument cluster, fully digital instrument cluster मिल जाएगा आपको इस कार में। और बीच में आपको एक बड़े साइज की एमआईडी दी जाएगी, जैसे आप देख सकते हैं। आरपीएम मीटर आपको यहाँ पर मिल जाएगा, स्पीडोमीटर आपको इसके एमआईडी में मिलने वाला है और फ्यूल का आपको यहाँ पर मिल जाएगा इस कार में। वही इंटीरियर कुछ इस तरह का है, जो पूरा इंटीरियर है वो आपको ब्लैक कलर की थीम में ही देखने के लिए मिलेगा, बस आपको यहाँ पर थोड़ा सा ग्रे दिख जाएगा। और 3.5 इंच का आपको इस कार में इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है, कुछ इस तरह का है ये। और दो एसी वेंट्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे कुछ इस तरह के, बीच में हज़ार लाइट का बटन है, यहाँ पर पियानो ब्लैक फिनिश दी गई है। इंफोटेनमेंट सिस्टम के कंट्रोल्स मिल जाएंगे आपको यहाँ पर, और मैनुअल एसी मिल जाएगी आपको, जिसके कंट्रोल्स आपको कुछ इस तरह के मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको पियानो ब्लैक फिनिश मिल जाती है। और इसी कार की बूट को अनलॉक करने के लिए आपको यहाँ पर दिया जाएगा, आपको ना ही इसकी की में दिया जाएगा इस कार की बूट को अनलॉक करने के लिए, ना ही आपको इसके बैक में कुछ दिया जाएगा। अगर आपको इस कार का बूट अनलॉक करना है तो सिर्फ आपको एक यहाँ पर ही दिया जाता है, जब आप उसको प्रेस करेंगे तभी आपकी कार का बूट अनलॉक होएगा। 12 वोल्ट का पावर सॉकेट मिल जाएगा, यूएसबी पोर्ट मिल जाएगा और 6 गियर Manual transmission में रहने वाली कार, जिसका गियर नोब कुछ इस तरह का है, ब्लैक मिल जाएगा आपको यहाँ पर। और ड्राइव मोड्स मिल जाएंगे, city, eco and sports mode. दो का फोल्डर मिल जाएंगे आपको यहाँ पर और एक का फोल्डर आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो चलिए फिर मैं आपको इस कार का ग्लव बॉक्स दिखाता हूँ, कितना स्पेस आपको इस कार के ग्लव बॉक्स में मिल जाएगा। जब आप यहाँ पर प्रेस करेंगे आपकी कार का ग्लव बॉक्स खुल जाएगा। तो कुछ इतना स्पेस है इस कार के ग्लव बॉक्स में, बहुत बढ़िया स्पेस मिल जाता है आपको इस कार के ग्लव बॉक्स में। तो फ्रंट सीट में आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं, ग्रैब हैंडल आपको यहाँ पर मिल जाएगा। वो को ड्राइवर साइड डोर कुछ इस तरह का है, बारह बटे स्पेस डॉक्यूमेंट रखने के लिए स्पेस मिल जाएगा आपको इसमें, अम्ब्रेला होल्डर भी मिल जाएगा, स्पीकर मिल जाएंगे आपको। और ये रहा इस कार का driver side sun visor, vanity mirror आपको नहीं मिलेगा, टिकट होल्डर मिल जाएगा। और आईआरबीएम कुछ इस तरह का है, व्हाइट लाइट मिलने वाली है। तो चलिए फिर कुछ इस तरह का था इस कार का फ्रंट सीट पर बैठकर जो भी सब कुछ आपको मिल जाता है वो तो मैंने आपको दिखा दिया है। तो चलिए फिर मैं आपको इस कार की रियर सीट पर चलकर दिखाता हूँ फिर कितना स्पेस आपको वहां पर मिल जाएगा। जो ड्राइवर सीट है अपनी हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर लेता हूँ, मेरी हाइट 6 फीट है, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कितना लेग रूम आपको बैक में मिल जाता है। और ये रहा इस कार का back door, door opener black colour, power window चारों डोर में मिल जाएगी, स्पीकर मिल जाएंगे। तो वैसे आप देखते हैं कुछ इतना लेग रूम आपको इस कार में मिल जाता है।
और हेडरूम भी आपको ठीक ठाक मिल जाएगा। अगर आपकी हाइट सिक्स फीट है तो आपको हेडरूम में कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। और रेयर सीट पर बैठकर कुछ इस तरह का लगता है इस कार का डैशबोर्ड। रेयर में आपको कोई भी रेयर एसी वेंट नहीं मिलता है, पर लेकिन आपको थोड़ा सा स्पेस मिल जाएगा स्टोरेज के लिए। और डोर कुछ इस तरह का है, फ्रीज हेड रेस्ट हो गए। और रेयर सीट पर बैठकर इस कार का व्यू कुछ इस तरह का आता है। कैबिन कुछ इस तरह का लगता है इस कार का। तो चलिए फिर कुछ इस तरह का था इस कार का इंटीरियर। जो भी सब कुछ आपको इस कार के इंटीरियर मिलता था वो तो मैंने आपको दिखा दिया है। तो चलिए फिर मैं आपको इस कार का बूट दिखा देता हूँ, फिर कितना स्पेस आपको इस कार के बूट में मिलने वाला है। तो वह 350 लीटर का आपको इस कार में बूट स्पेस मिल जाता है। यहाँ पर आपको एक लगेज लैंप भी मिलने वाला है। और ये रहा इस कार का स्पेयर व्हील, टूल किट भी मिल जाएगी आपको। तो बात करते हैं इस कार के प्राइस के बारे में। Nine lakh sixty four thousand rupees price है इस कार का पेट्रोल में और eleven lakh ten thousand rupees price है इस कार का डीजल में। सिक्सटी थाउजेंड रुपीज के प्राइस में एक्सएमएस वेरिएंट आपको auto wipers, auto headlamps, sunroof, steering mounted control जैसे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। अगर आपको ये वर्थ इट लगता है तो आप इस वाले वेरिएंट के साथ जा सकते हैं, या फिर आपको XM वेरिएंट ठीक ठाक लगता है, आपको सनरूफ नहीं चाहिए तो आप इसके XM वेरिएंट के साथ भी जा सकते हैं। इंटीरियर में आपको कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं मिलेगा, एक्सटीरियर में कोई आपको चेंज नहीं मिलने वाला है। जैसा एक्सटीरियर था इन चार फीचर के अलावा आपको XM वेरिएंट में वही देखने के लिए मिलेगा। तो चलिए फिर वीडियो कैसी लगी कमेंट के जरूर बताना। अगर आपको फ्यूचर में ऐसी वीडियोस देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।